Hello my YouTube family, Kanha kali food blog में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अगर आप सभी को हमारी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। इससे हमारे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इस नई सी रेसिपी को। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पर पाँच मीडियम साइज़ के बॉयल आलू लिए हुए हैं। तो अब इनका छिलका हम हटा देंगे। तो यहाँ पर हमने सारे आलू के छिलके उतार दिए हैं। अब इसे हम फॉक की मदद से इसे मैश कर लेंगे। आप चाहें तो इसे मैश करने के लिए मैशर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आलू को हमने यहाँ पर बिल्कुल अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अब हम इसमें थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। मसालों में हमने लिया है एक चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और फिर हम यहाँ पर लेंगे आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और इसमें थोड़ा सा खट्टापन लाने के लिए हम लेंगे आधा चम्मच आमचूर पाउडर। फिर हम इसी के साथ में यहाँ पर लेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च का टेस्ट आप अपने हिसाब से रखें। फिर इसमें हम ऐड करेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती और फिर हम लास्ट में इसमें ऐड कर देंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो नमक हमने यहाँ पर आधा चम्मच लिया हुआ है, आप अपने हिसाब से रखिएगा। फिर हम इसे हाथों की मदद से बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर हमने आलू को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसे हम रख देंगे साइड में। अब हम यहाँ पर लेंगे मिक्सिंग बाउल। फिर इसमें हम लेंगे एक कप बेसन और फिर इसमें हम थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। मसालों में हमने लिया है आधा चम्मच अजवाइन। तो अजवाइन को हाथों से क्रश करके लें, ये डाइजेशन में बढ़िया काम करती है। फिर हम यहाँ पर लेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अगर आप इस नाश्ते को बच्चों को दे रहे हैं तो मिर्च को स्किप कर सकते हैं, नहीं तो मिर्च की मात्रा बहुत ज़्यादा हो जाएगी बच्चों के लिए। फिर हम यहाँ पर ले रहे हैं एक चम्मच साबुत जीरा, एक चौथाई चम्मच हींग। कलर के लिए हमने यहाँ पर यूज किया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर। फिर इसमें हम नमक ऐड करेंगे। तो नमक की मात्रा थोड़ी सी कम ही रखें क्योंकि आलू में भी पहले नमक को ऐड किया हुआ है। फिर इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती। फिर इन सबको हम बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम इसका एक थिक बैटर तैयार कर लेंगे। तो बैटर की कंसिस्टेंसी हमें कुछ इस तरह की रखनी है, ना ही बहुत ज़्यादा थिक और ना ही बहुत ज़्यादा पतली। जैसे हम ब्रेड पकौड़े के लिए बैटर को तैयार करते हैं ना, ठीक उसी तरह की कंसिस्टेंसी हमें इस बैटर में रखनी है।
तो इस नाश्ते को हम दो रोटी के साथ बना रहे हैं। अगर आपके पास रोटियां इस तरह से बच जाएं तो उन्हें वेस्ट ना करें, उन्हें इस तरह से आप नाश्ता बना के बच्चों को दे दें या खुद खा लें। बच्चे भी बहुत अच्छे से इंजॉय करेंगे। ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। तो अब यहाँ पर एक रोटी को हम इस तरह से प्लेट पे रख लेंगे और जो हमने आलू का मिश्रण तैयार किया है उस मिश्रण को हम इस रोटी पे इस तरह से फैला देंगे बिल्कुल किनारे तक। तो अब हम यहाँ पर दूसरी रोटी लेंगे और उसके ऊपर हम एक चम्मच लेंगे टोमेटो सॉस। आप अगर टोमेटो सॉस पसंद हो तो लें, नहीं तो इसकी जगह पे आप मेयोनीज़ भी लेंगे, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट इसमें आता है। तो हम यहाँ पर इस टोमेटो सॉस को दूसरी रोटी के ऊपर बिल्कुल अच्छी तरह से फैला देंगे, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने दोनों रोटियों को तैयार कर लिया है। अब आलू की फिलिंग वाली रोटी के ऊपर इस टोमेटो सॉस वाली रोटी को हम अच्छी तरह से रख देंगे और हाथों से थोड़ा सा इसे पुश करते हुए इस तरह से चिपका देंगे, जिससे कि ये खुले ना। तो यहाँ पर हमने इसे अच्छी तरह से चिपका दिया है। अब यहाँ पर आपके पास अगर पिज़्ज़ा कटर हो तो उससे इसे चार भागों में डिवाइड कर दें, और अगर पिज़्ज़ा कटर नहीं है तो आप इसे चाकू की मदद से भी ईज़िली कट कर सकते हैं। तो इस तरह से इसे कट कर दें। कट करने से क्या होगा कि ये फ्राई करने में आपको आसानी होगी। तो ये देखिए हमने इसे कट कर लिया है और ये जब आप इसे बेसन के बैटर में डिप करके फ्राई करके खाओगे ना तो ये बिल्कुल आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये नाश्ता आपका रोटी से बना हुआ है। तो इस तरह से कट करके पहले इस नाश्ते को किसी प्लेट में आप रख लें। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं। तो जो हमने बेसन का बैटर तैयार किया हुआ है ना, उसमें हम इस तरह से एक एक पीस को उठा के इस बैटर में डिप करेंगे और डिप करके हम इसे फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए हमने तेल को पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल हमारा बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म भी हो चुका है। तो इस तरह से अब इसमें हम डाल देंगे और इसे ब्राउन कलर होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। तो इस तरह से एक एक करके सारे नाश्ते को आप सेक लें। गैस का फ्लेम यहाँ पर मीडियम टू हाई पर रखें, लो पर बिल्कुल भी ना रखें। तो यहाँ पर ये नाश्ता हमारा रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो अब इसे हम निकाल लेंगे और ठीक इसी तरह से सारे नाश्ते को हम फ्राई कर लेंगे। तो फाइनली ये हमारी बची हुई रोटियों से चटपटा सा नाश्ता बनकर तैयार है। तो आप इस तरीके से एक बार इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपके पास दो रोटियां भी बच जाएं तो उसे वेस्ट ना करें। इस नाश्ते को बनाकर खाएं और अपने बच्चों को भी खिलाएं। आपकी रोटियां भी यूज में आ जाएंगी और आपका कुछ चटपटा सा खाने वाला मन भी बदल जाएगा। तो फटाफट से इस रेसिपी को बनाइए, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करिए। रेसिपी ट्राई करने के बाद अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।